में यह लाइन आपके clearly लिखी भी है इसलिए मैं आपको कह रही हूं फिर उसके बाद में यह जो चीजे जो मैंने आपको basis of classification में पढ़ाई थी तो यहां organ और organ system दोनों ही level organization के पाहे जाएंगे दोनों ही के NCRT में mention है दूसरा bilateral symmetry होगी कैसे होंगे इन में silom नहीं होगी यह silomate में मैंने example इन ही का बताया था और कैसे होंगे यह triploblastic मतलब इनके परिवर्दन में तीन लेयर बन जाती है एक्टोडर्म एंडोडर्म और मीजोडर्म नेक्स्ट गमनांग लोकोमेटरी ओर्गन का मतलब होता है गमनांग इनके अंदर गमनांग अनुपस्तित होते हैं और इनका जो body plane होता है वो blind sec होता है और अगर आपने previous classes ली होंगी तो आपको पता होगा blind sec का मतलब क्या है कि इनके अंदर mouth और एनस separate नहीं होते हैं digestive tract जो आहर नाल है वो अपूर्ण होती है इनकंप्रेट होती है दूसरा अब देखो यह क्या है पैरासाइट पैरासाइट मतलब